Hello everyone, Shiksha Kranti channel में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम करेंगे औसत के सवाल। आज की वीडियो में हमने औसत के ही कई प्रकार के सवाल लिए, तो इस वीडियो को आप शुरू से लेके अंत तक जरूर देखना ताकि औसत के जो हमने भिन्न भिन्न प्रकार के सवाल लिए वो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्रश्न नंबर एक, एक दुकानदार ने छः महीनों में चार्ट के अनुसार पुस्तकें बेची। तो देखिए यहाँ पे एक चार्ट दिया है, इसके अनुसार पुस्तकें बेची। बेची गई पुस्तकों का औसत ज्ञात करो। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि औसत निकालते कैसे। औसत का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, कुल संख्याओं का जोड़, जितनी भी संख्याएँ हैं हमें दी हुई है उन संख्याओं का जोड़ और फिर कुल संख्या, जितनी वो संख्या है उससे हम उसको भाग कर देंगे तो हमारा औसत आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कुल संख्याओं का जोड़ और कुल संख्या, तो संख्या कितनी है छः महीनों में, तो छः महीने उसकी कुल संख्या है तो नीचे छः आएगा। अब संख्याओं का जोड़, तो जनवरी में कितनी किताबें पुस्तकें बेची है, फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में, मई में, जून में, इन सब का हम जोड़ करेंगे और उसको हम छः से भाग करेंगे तो इसका पुस्तकों का औसत आ जाएगा। तो जनवरी में कितनी है, अब चार्ट के अनुसार देखिए जनवरी कहाँ, ये 200 पर आता है तो जनवरी में हमारी 200 है, फरवरी में फरवरी में 150 है, मार्च मार्च में 100 है, अप्रैल अप्रैल में 300 है, मई मई में हमारी 200 है और जून जून में हमारी 50 पुस्तकें बेची है। तो इन सब का हम जोड़ करते हैं तो जोड़ कितना हो जाएगा, 200 और 150 साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े सात सौ, साढ़े नौ सौ और पचास हज़ार, तो कितना आ जाएगा हज़ार। अब हज़ार को हम छः से भाग करेंगे। अब हज़ार क्या है, हज़ार है कुल संख्याओं का जोड़ और कुल संख्या कितनी है छः, तो इसको जब हम छः से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, हम भाग करते हैं तो छः कम, यहाँ पे करके देखिए, छः कम छः चार, छः छः छत्तीस, फिर चार, ऊपर से जीरो उतारेंगे छः, फिर चार और दशमलव में हम आगे जाएंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ छियासठ पॉइंट छः छः। तो यहाँ पर देखिए दशमलव का हमें कोई भी आंसर नहीं दिया है, तो दशमलव के आगे अगर पाँच या पाँच से अधिक होता है तो उस जो आगे संख्या दी होती है उसमें हम एक जोड़ देते हैं। तो इसको जब छः से भाग करते हैं तो कितना आता है, एक सौ छियासठ दशमलव छः छः। तो दशमलव के आगे का जो अंक हमारा पाँच या पाँच से अधिक होता है तो उसमें आगे वाली संख्या में हम एक जोड़ देते हैं, तो आंसर कितना आया, एक सौ सतासठ। तो हमारा जो ऑप्शन सी है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम ने हिंदी, अंग्रेजी, गणित में क्रमशः सत्तर, चौरासी, छियासी अंक प्राप्त किए, परंतु विज्ञान के अंक भी जोड़ दे तो चारों विषयों का औसत छिहत्तर आता है, विज्ञान के प्राप्त अंक होंगे। तो देखिए यहाँ पे औसत हमें पहले दिया हुआ है, औसत कितना है, छिहत्तर। तो औसत क्या होता है, संख्याओं का जोड़ और बटा में कुल संख्या। अब बराबर में क्या है, छिहत्तर। तो संख्याओं का जोड़ बटा में कुल संख्या बराबर में औसत होता है, तो औसत हमें दिया हुआ है। तो संख्याओं का जोड़ हमें क्या दिया है, सत्तर प्लस चौरासी प्लस छियासी और प्लस विज्ञान का। तो विज्ञान को हम एक बार x मान लेते हैं और बटा में कुल संख्या कितनी होगी, एक दो तीन चार, बराबर में कितना हुआ, छिहत्तर। अब चार इधर जाएगा तो क्या, इधर वो भाग कर रहा है तो इधर जाके गुणा हो जाएगा और इन सबको आपस में हम जोड़ लेते हैं। तो छः और चार दस, आठ और आठ सोलह, सोलह और सात तेईस और एक दस की हासिल चौबीस और प्लस एक्स और इधर ये इससे गुणा करेगा तो चार छः चौबीस, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस। अब x को इधर छोड़ देते हैं, इधर तीन सौ चार है, ये इधर प्लस का है तो इधर जाएगा किसका हो जाएगा, माइनस का। तो तीन सौ चार में से हम दो सौ चालीस माइनस करते हैं तो x बराबर कितना हो जाएगा, चार में से जीरो गई चार, दस, जीरो में से चार नहीं जा सकता, इधर से हम हासिल लेंगे दस, दस में से चार गए छः, इधर बचेगा दो, दो में से दो गया जीरो। तो x यानी कि विज्ञान के प्राप्त अंक कितने होंगे, चौंसठ अंक। जो हमें औसत दिया है औसत को हम कुल संख्या से गुणा करेंगे, उनमें से जो हमें संख्याएं दे रखी है वो माइनस कर देंगे तो जो हमारा शेष बचेगा वो विज्ञान के अंक होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
प्रथम सात सम संख्याओं, ये हमें सात सम संख्याएँ दी है, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह का औसत क्या होगा। वैसे तो एक तरीका है कि इन सबको हम जोड़ देंगे और जोड़ के कितने हैं ये सात सात से भाग कर देंगे, परंतु सम संख्याओं के लिए हमें जोड़ करने की ज़रूरत नहीं होती। सम संख्याओं का कुल औसत कैसे आता है, जो हमारी कुल संख्या है कितनी है सात, इसमें हम एक जोड़ देंगे, आंसर आया हमारा आठ। तो जो औसत होगा वो क्या होगा, आठ। अब जोड़ करके देखते हैं क्या आठ आता है नहीं आता है। तो दो और चार छः, छः और छः बारह, बारह और आठ बीस, बीस और दस तीस, तीस और बारह बयालीस, बयालीस और चौदह छप्पन। इन सब का जोड़ कितना आया छप्पन। तो हमारा औसत का जो सूत्र होता है वो क्या आता है, संख्याओं का जोड़ बटा में कुल संख्या। संख्या कितनी है सात, इसको सात से भाग करिए कितना आता है आठ। तो कुल संख्या जमा एक, सम संख्याओं का अगर हम औसत निकालते हैं ये केवल सम संख्याओं में लागू होगा। तो सम संख्याओं में क्या होगा, कुल संख्या जमा एक, तो वो संख्याओं का औसत आ जाएगा। तो इसमें जो सम संख्या दी है कितनी दी है सात, तो सात में एक जोड़ के हमारा आंसर आया आठ। तो इन संख्याओं का जो औसत होगा वो कितना होगा आठ। हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम नौ विषम संख्याओं एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह का औसत क्या होगा। अभी हमने सम संख्याओं, सम संख्या में जो हमारा सूत्र था वो क्या था, कुल संख्या जमा एक, वही हमारा औसत था। और विषम संख्याओं में जो हम सम में एक जोड़ रहे थे, इसमें हमें एक जोड़ना भी नहीं है। जितनी हमारी विषम संख्याएँ होती है उतना ही उसका औसत होगा। तो यहाँ पर कुल कितनी विषम संख्याएँ हैं नौ, तो इसका औसत क्या होगा नौ ही होगा। जितनी भी हमारी विषम संख्याएँ होती है गिनती करके देखिए, जितनी हमारी गिनती होती है, जितनी हमारी विषम संख्या है उतना ही उनका औसत होगा। एक बार हम चेक करके देखते हैं, एक और तीन चार, चार और पाँच नौ, नौ और सात सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस ग्यारह छत्तीस, छत्तीस और तेरह उनचास, उनचास और पंद्रह चौंसठ और चौंसठ सत्रह इक्यासी। तो हमारे कुल संख्याओं का जोड़ कितना है इक्यासी, और उसको हम नौ से भाग करें तो कितना आता है नौ। तो इसका जो औसत निकालने का तरीका है, टोटल संख्याएँ जितनी भी टोटल संख्याएँ हैं वही उसका औसत होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात ऐसे चलते चलते पचास इक्यावन बावन तिरपन का औसत क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर हमें एक से तिरपन तक की जो संख्याएँ दे रखी है इनका हमें औसत ज्ञात करना है। तो औसत का सूत्र क्या होता है, सभी संख्याओं का जोड़ बटा में कुल संख्या। तो यहाँ पर देखिए कुल संख्या कितनी हो जाएगी तिरपन। तो तिरपन संख्याओं का जोड़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा हमें समय लगेगा और उसको भाग करेंगे तो कुल मिलाकर जब तक हमारा आंसर आता है तब तक बहुत ज़्यादा समय लगेगा। तो इसका एक छोटा सूत्र होता है, इसका सूत्र क्या होता है? पहली संख्या जमा आखिरी संख्या और भाग में दो। तो इसका सूत्र क्या होगा? पहली संख्या प्लस आखिरी संख्या भाग में दो। तो पहली संख्या क्या है? एक, और आखिरी संख्या कितनी है? तिरपन भाग में दो। तो तिरपन और एक चौवन भाग में दो, तो इसको हम भाग करेंगे दो से तो कितना आ जाएगा? सत्ताईस। तो एक से तिरपन तक की संख्याओं का जो औसत होगा वो कितना होगा? सत्ताईस। तो हमारा ऑप्शन भी बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ये कौन से कब लागू होगा ये सूत्र? जब हमें कंटिन्यूअस संख्या दी होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। संख्या पाँच के प्रथम नौ गुणजों का औसत क्या होगा? तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि संख्या पाँच के फर्स्ट नौ गुणज कौन से होते हैं। पाँच का जो पहाड़ा होता है हमारा नौ तक, वो उसके गुणज होते हैं। तो ये हमारे पाँच के पहले पाँच, पहले नौ गुणज है। इन सभी का औसत ज्ञात करना है। तो देखिए पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, इनका औसत हमें निकालना है। तो एक तो तरीका ये है कि इन सब का हम जोड़ करेंगे और उसको किससे भाग कर देंगे? नौ से। तो इन सब का पहले हम जोड़ निकालते हैं। तो आपने अगर मेरी पिछली वीडियो देखी है तो किन्हीं भी संख्याओं का किसी भी पहाड़े का अगर हमें जोड़ करना है तो, तो कैसे करते हैं? अभी किसका पहाड़ा है? पाँच का। तो इन सभी में से पाँच हम कॉमन ले लेंगे, अंदर कितना बचेगा? एक जमा दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः जमा सात जमा आठ और जमा नौ। तो इन सब का जोड़ कितना होगा? पाँच गुणा में इन सब का जोड़ कितना होगा? पैंतालीस। पैंतालीस को हम पाँच से गुणा करेंगे कितना आएगा? दो सौ पच्चीस। तो इन सभी संख्याओं का जोड़ कितना होगा? दो सौ पच्चीस। और कुल संख्या कितनी है हमारी? नौ। इसको नौ से हम भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा? पच्चीस। पच्चीस नीमा दो सौ पच्चीस। एक तो तरीका ये है कि इन सब का हम जोड़ करके और कुल संख्याओं से भाग कर देंगे। और दूसरा संख्या, दूसरा जो तरीका है वो क्या है? किसके गुणा चाहिए? पाँच। पाँच के गुणज है, गुणा में कुल कितने गुणज है? नौ जमा एक और भाग में दो। तो किसके गुणज है? पाँच के। और कितने गुणज है उसमें एक जोड़कर गुणा करेंगे जिसके ये गुणज है। तो पाँच गुणा में कुल कितने गुणज है? नौ जमा एक। तो ये कितना हो जाएगा? पाँच गुणा में नौ और एक दस, भाग में दो। तो दस गुणा पाँच कितना आ जाएगा? पचास बटा दो बराबर पच्चीस। तो ये हमारा शॉर्ट मेथड है और ये हमारा बड़ा मेथड है। जो आपको अच्छा लगे वो आप ध्यान रख लीजिए, दोनों तरीके का जो आंसर होगा वो सेम होगा और दोनों तरीकों का आंसर सही होगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी ट्वेंटी फाइव। तो आज की वीडियो में हमने कुल छः सवाल किए, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, अगली वीडियो तक bye bye and take care.